नमस्कार दोस्तों श्रागत है आप कारूरा इस एकडमी में जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मानसून के खतम होने के बाद हम आपके लिए एक क्रिशी जहां-जहां क्रिशी से लिटेट एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें मिट्टिया कहां-कहां पाई जाती हैं व आपको पूरी तरह क्लियर हो जांएं काउसे मिट्टिया का खाये बदाएं अच्छा इससे बिबताइए पर्वयतिया जानते हैं पर्वती मिट्टिया की आता होगा मतलत जहां पर्वत होते हों Scottish भालत हमने आपको हिमाले के बिसम बताया है यह देखिए यह पूरा छेत्र परवतिये में आ गया ठिक और थोड़ा सा यह आ गया से किम और यह भाई साब अउड़ा चल में आ गया तो अगर हम बात करें तो यह यह चेत्र आप यह ध्यान रखिएगा कि कौन कौन से राजे हैं आपको देखना ज़रूरी है यह और आपको बड़ा चल पर इसको भी ले सकते हैं यह थिक हमने बात की पहला कौन से परवतिये मिट्टी परवतिये मिट्टी की बात कर रही है थिक हमने बात की परवतिये मिट्टी इसमें कौन कौन से राजे सामिल ह याद रखिएगा जम्मू कश्मीर है एच पी गैस एच पी गैस का मतलब होता है हिमाचल प्रदेश और यूके यूके यूनाइट किंग्डम वाला नहीं भारत का यूके जहां अच्छे-च्छे सुनेरे-सुनेरे-सुन्दर-सुन्दर दिर्श्य पाया जाते हैं जहां पर अधार पर हमेसा घुमने के लिए जाना चाहते हैं वह यूके सिक्किम मत्लब आप जानते हैं और अरूदा में आरूडा चिल क्या है अरूडा चल कहां कहां परवत्य है मिट्टी पाई जाती है यह परवत की बात हम कर रहे हैं ठीक हमने आपको बता दिए यह कि हम पर्बत की बात कर रहे हैं पर्बत की मिट्टी हैं यह पर्बती मिट्टी हैं राज यह कौन-कौन से हो सकते हैं हमने आपको यह भी बता दिया है ठीक अरुडाचल, सिक्किम, यू के मतलब उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू का समीर, मोटे मोटे हिसाब में और नॉर्मली परवत की मिट्टी हैं, जिसको बोलते हैं forest soil, ठिक, वनिय मिट्टी, forest मतलब क्या होता है, जानते हैं ना, तो लेकिन हम उसको परवतिय मिट् हैं, तो हाँ है, लेकिन मोटा मोटा अगर आप समझें, तो वनिय मिट्टी या परवतिय मिट्टी वो एकी चीज है, ऐसे हिमात हम करेंगे, आगे आ जाते हैं, हम अगर बात करें, तो दूसरी मिट्टी जो हमारी आती है, अगर हम बात करें, दूसरी मिट्टी हमारी जो आ ब्लैक स्वैल मतलब की आप जानते हैं काली म्रदा जिसको हिंदी म्होंते हैं काली मरदा इसके एक स्टोरी बता देते हैं आपको, इसका निर्माड कैसे हुआ काली मर्दा का, काली मर्दा का निर्माड, आज से पांच मिलियन वर्स पूर्ब अप्रॉक्सिमेट नहीं, तो हम पैदा थोड़ी नहीं थे, हमको कैसे पता होगा, लेकिन अप्रॉक्सिमेट, पांच मिल स्टॉच से पूर्ट में ऐसा भी स्टॉच रखॉचुर्ट होगा ज्रॉच पितली थे सब्रॉक्सिमेट, कि बहुत बड़ा उलका पिंड गीरा यहां पर आकर के स्किबटे से ऐसा विस्पोर्ट हुआ कुछ लोगों का यह कहना है कि यहां पर पहले यह पुरा समुद्र का भाग था वो जो निकला समुद्र से डारेट वास्तोविक्ता में किसी को नहीं पता बहुत सारी त्योरी इस पे की गई हैं लेकिन इतना पता है कि यह जो आपका रीजन बना यह जो आपका रीजन परा बॉना के पूरा वह पूरा उसी का नतीजा था बहुत अलक-अलक प्रकार के यहां फट रहे थे जब उनसे लाभा निकला तो लाभा आपको पता है मिश्रित तो या फिर लवड़िये या फिर छारिये या फिर अमल्य बहुत सब प्रकार किलाबं होते हैं उस सब लाबा सीक्वेंस में एक दूसरी से ब्हहने लगे ऐसे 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 एक टाइम ऐसे आया कि यह सब बहके कैज कि तो भागे इसिमें कि कि जो मिट्टी निकल पाई वो पाई बागी सब दब गये है इसे अगर आप कभी भी देखिए तो बहुत बड़ी बड़ी कक्ताने खड़ी करड़ अगर कोई गया हो Double कभी देखा हुगा तो Towelsमineभ बहुत बड़ी हम चाणे खड़ी हुई है ba सब्सक्राइब बढ़ी इस लिए बोलना हूं कि लावा से गुंबंबट तॉ ऐसे कोई आइसे रख खाली रह गई तो अधर बनता चला गई जब एक टाइम ऐसा आया is time, ऐसा आया कि अभी आपने जानते हो तो आप को पता होगा की मान लेजी घर में आप लकडी जलाते हो घर में जो लकडी जलाते हो गए तो जलते समें तो दम जैसे लाल लाल ना डम लाव टाइक को निकलता होगा ना उसमे लेकिन जब आग बल्लब धीरे-धीरे कम हो जाए और एक पर्टिकुलर टाइम ऐसा है कि उसमेंपर बुझ जाए आग पुरी तरह से तो आप देखेंगे राख बचेगी और राख के साथ लकडी का कोईला बचेगा जो काला-काला होता है जर्षू कि यहां मिट्यां जली यहां पर जब इसका निरमाड हो रहा हथा जहाना मुखला हूँ तो यहां मिट्ञान मिट्यां इतनी जली कि पुछ जयाक मतलब यह समझें है जो वह सूख गई ना मतलब जैसे मैंने बताए नहीं कि आग कम कोहला बचा इसमें तो मिटीयां नीन ही थी पेड़ तो जौध केसाता आज एक काली मृध्य के तो आप मेरी भावनाव का समझ पर कि कैसे निर्मार हुआ ठीक को जब ऐसे निर्मार हुआ आपके किसका सा साक़ बहुत दर्द साहा इस मट्टी ने और इसका जो छेत्रफल है वो पांच लाख 9ant square में a not לא photographer किल्यूम्टर पांच बलाव किल्यूमेटर पांच लाख हैर वर किल्यूमीटर ठिक कितना क्फान कि लाक व इतरो किल्यूमेटर ने है 5 मैं कि ठीक फेड़ लैक्स वर्ट किलो मीटर में इसका र्जित भर फैल अब आपको पूरी तरह से पिक्चर समझ्ज में आ गई यह पूरी कहानी समंझ्ज में आ गई पूरा बैग्रॉड समय में आगी होगा तो आपको अगर हम दिखाएं तो आप ये दिख लिजें कि यह है आपका मध्यप्रदेश यह है आपका महाराष्ट करते हैं यह आपका करनाटक के यह आपका तेलंगा नाटी यह आपका 36 गड़ थोड़ा सा देखें हलकाल का सब्सक्राइब लग याता है तो और अब आप देख सकते हैं कि इसके छीटे इसके बूंदे केरल और तमिलनाड उतक आएं कहां तक केरल का के टमिलनाड का टी अगर आप ले लें से तो इतने स्टीटू में का कि निर्मार हुआ ठीक यह ऐसे हैं वास्तुक्ता में अभी इसी को मैप में चाहिए आप कंवर्ड करने कोई लिक्त नहीं है ठीक ब्लैक स्वाइल आपकी यह बैक ब्लैक स्वाइल की से मैं आपको पूरी जानकारी हमने देदी हैं अब हम आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं और हम देखत मिर्दा और लाल मिर्दा लिटराइट मिर्दा और जलोड मिर्दा ठीक जलोड मिर्दा जलोड मिर्दा भी आएगी आपकी तो अब आप देखिए जलोड मिर्दा में हम इसके बाद अबाद आते हैं जलोड मिर्दा क्या नाम इसका जलोड या फिर जलोड मर्दा क्या है जलोल मर्दा स्वायल इस से अच्छा तो इंगलीज ही रही है स्वायल ठीक आब आप देखिए जलोड मर्दा अब आपको पता होगा जलोड मर्दा यह गंगा का मेदानी छ्षेट रहे यह पूरा यह गंगा का मैदानी छित रहे मैंने आपको बताया बेशिर इसका कहा कहा थक रखो सकता है ठीक है मैंने आपको यह पहले ही बता रखा है मैंने आपको यह इसलिए आप अगर ना देखे हो पुराने वीडियो को दो आप पहले देख लेजिए यह देखिए कहां कहां पे हैं यह आपका पंजाब हम इसको को पी से डिनोट कर देते हैं यह हर्याडा को एच से डिनोट कर देते हैं यू पी को हम जो है यू से डिनोट कर देते हैं बिहार को बी से डिनोट कर देते हैं छारखंड को जे से डिनोट कर देते हैं M P K puncto यतलिन कर देते हैं राजस्थान को नोड़िक और यह बगले में आर डेली भी याजाए कर D कर देते हैं आप MP होगया आप 36ग को सी सी नोड़ कर देतेजैंudit तिक वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल भी आजाएगा कितने स्टेट हो गए पंजाब डैली राजस्थान मर्द्य प्रदेश ज्हारखंड 36 गड़ बंगाल पलपश्चे मंगाल बिहार यूपी एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ है प्रदे लिए दो तीन चार पांच छे साथ आठ नम तस एक दो तीन चार पांच छे सात आठ नम दस दस राज्यों में किसका जलोड म्रदा का अब यह आपने देख ली आप डम अगर भात करें तो यह पस्तुमी में हैं यहाँ सब कॉने में सब में तो यह तोड़ी सी यहाँ पाई जाती है तो यहाँ झपाई जाती है अगर आपको appropriate तो यहां भी पाई जाती है, ठीक है, करनाटक में भी पाई जाती है, आपको पता है, थोड़ा महरास में भी पाई जाएगी, आपको पता होना चाहिए, अब आज आईए आप, उरिशा में भी पाई जाएगी, थोड़ा चतीस गड़ में भी पाई जाएगी, असाम में भी प लेना है ठिक और ये एक छेत्र है ही आपका और आपने आंधर पर देश को छोड़ दिया यहां भी पाई जाती है यह हम किसकी बात कर रहे हैं कि लेट राइट कि शॉयल है यहां पे काजू की खेति होती है किस चीज की काजो की खेती होती है केडल में लेट्रेट मिर्दा समय में आ गया हमने जलोड मिर्दा देख लिए फॉर्ष्ट या फिर परवतिये छेत्र को देख लिया है रेगिस्तानी अगर बात करें तो रेगिस्तान तो आप लोग को पता हिए रेगिस्तान में क्या बनवाना है रेग लग जाता है तो वो बताने की जरूरत नहीं क्योंकि वो सब को बता होता है अले ट्राइड में आपको बता दी है रेड एन यलो श्वाइल रेड एंड यलो श्वाइल आपका यह देखिए यहां पर अगर मालवा का पठार यह आपका ब्लैक स्वाइल है था दो तो सब वही है रड़ एंद यलो पूरा यह पूरा आता है तो आप यह समझे तमिलनाडू आंद्रा तिलंगाना उडिशा च्छतिजगर्ड और महरास्ट्रा और करनाटका आपका यह देख लीजिए इधर थोड़ा हो सकता है कि मद्यप्रदेश भी आ जाता है इसमें तो एक दो तीन जाती है तो इसलिए परिशान जरूबत नहीं बिल्कुल मरतयात करिए इसको क्योंकि यह पूछ सकता है कि भारत सबसे जादा कहां कहां पाई जाती है तो आप देख लीजिए आपको यह फीगर बना के दिखा दिया मैंने तो यह तो यह आप दिखा सकते हो अगर म्रदा और यह दिखाई देती है तो यह मान के चलिए कि आपको इन दोनों को नहीं जुनना है क्योंकि जलूड म्रदा हमारे यह सबसे ज्यादा पाए जाती है ठीक सलूड मृदा 42 पर्सेंट कितना 42 पर्सेंट 42 पर्सेंट वाद ही सारी मर्दाएं उसे केंटर का ता जाती है क्योंकि उसके बाद हम बात करेंगे तब देखना कि रेड और रेड और यल्लू और ब्ल्लैक स्वाइल में से कौन्सी स्वाइल मोजूद है तो फिर आपको पता है आपको लगाना व्लैक है यलो मृद्ण देखिए कठे आपके फ़ॉर्स वैल हो गया और यल्लो मह पर नत्हों को घए और यह सो गई और जलूर म्रदा भी हो गई अब आपका जो म्रदा वाला चेप्टर था क्रिशी में तो कहां म्रदाय पाई जाती है वह समापत हो चुका है और अब हम लोग मिलेंगे नए चैप्टर के साथ आगे देखते हैं कौन सा चैप्टर जो अभी छूट गया होगा जो आपकी जान के लिए बहुत जुरूरी होगा उसको देखके लेके समझ आएंगे ताकि आपको समझा सकें तब तक के लिए नमस्कार चैहर